नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यूपी DElEd 4th semester का लास्ट ईयर का पेपर यानी 2019 का पेपर हल करेंगे, वो भी गणित का, जो आपका चतुर्थ प्रश्न पत्र होता है। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन बनते हैं डिजिट चेंज करके, ठीक है। इसके साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दें, और अगर आपको यह पेपर चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डिस्क्रिप्शन में लिंक द्वारा जाकर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न से। तो पहला प्रश्न है, परिमेय संख्या दी हुई है माइनस बत्तीस बटे माइनस सौ, इसको आपको सरलतम रूप लिखना है। तो क्या होगा, अंश में भी माइनस है, हर में भी माइनस है, तो दोनों माइनस कट जाएंगे, और इसके साथ ही ऊपर भी सम संख्या है तो दो से कटेगी, और नीचे भी सम संख्या है तो दो से कटेगी, और अब हमारा बचा सोलह बटे पचास। पर परंतु यह लघु रूप नहीं है, फिर से दोनों सम संख्या हैं तो फिर से कटेंगी और आठ बचे पच्चीस आ जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे किसी संख्या से यह दोनों कट रहे हैं या नहीं, तो नहीं कटेंगे तो यही उत्तर हो जाएगा और आपका ऑप्शन सी जो है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, दशमलव zero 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 one का घनमूल बताना है, यानी ऐसी कोई संख्या जिसको स्वयं से तीन बार गुणा करे तो यह प्रश्न में जो दिया है यह प्राप्त हो जाए। तो पहले हम दशमलव को हटाएंगे जिसकी स्थान पे एक आ जाएगा और बाकी छः संख्या हैं तो छः बार शून्य आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तीन तीन छः। अब हम इस पर घनमूल लगा देंगे और अंश और हर को अलग अलग ब्रेक करेंगे कि वह तीन बार गुणा हो और वही जो हमारा हर है और अंश है वह आ जाए। तो दोस्तों अंश में हमारा एक है और आप एक को कितनी बार भी गुणा करें तो एक ही प्राप्त होगा, तो हमें तीन बार गुणा करके दिखाना होगा। उसके अलावा जो हर है वह हो जाएगा सौ गुणे सौ गुणे सौ। तो अब हमारा प्रश्न जो है वह बन गया एक बटे सौ और घनमूल हट गया। ठीक है दोस्तों, तो अब एक बटे सौ को हम क्या लिख सकते हैं, दशमलव जीरो एक, और यही आपका उत्तर हो जाएगा जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, समीकरण three x equal to six और four x plus y equal to fourteen को हल करके वाई का मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों जो पहली इक्वेशन दी है यहाँ से हम एक्स की मान ज्ञान एक्स की मान ज्ञात कर लेंगे। तो x बराबर सिक्स बटे में थ्री हो जाएगा और थ्री टू जा सिक्स, यानी x की वैल्यू आ जाएगी दो। अब हम इस दो को दूसरी इक्वेशन में पुट कर देंगे तो चार गुणे दो प्लस वाई बराबर चौदह हो जाएगा और चार दूनी आठ इधर प्लस का है तो दूसरी तरफ जाके माइनस का हो जाएगा और यहाँ चौदह में से आठ घट जाएगा तो जो हमारा y होगा वह आ जाएगा दोस्तों छः, जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, साइन सिक्सटी बटे में कॉस थर्टी का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों साइन सिक्सटी की value root three by two होती है और वहीं कॉस थर्टी भी रूट थ्री बाई टू होता है। तो यह दोनों आपस में कट जाएंगे और वह हमारा आंसर आ जाएगा एक, जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों घातांक से सात की घात एक बटे पाँच है और बटे में सात की घात एक बटे तीन है। तो जब घातें समान हो और डिवाइड हो रहा हो तो आधार पे दोनों घातें डिवाइड में घट जाती हैं। तो एक बटे पाँच में से हम एक बटे तीन घटाने के लिए एलसीएम लेंगे जो कि पंद्रह आएगा। पाँच से पंद्रह आया यानी तीन से गुणा हुआ तो हर अंश में भी तीन से गुणा होगा, माइनस तीन पाँचे पंद्रह यानी पाँच से गुणा हुआ तो ऊपर अंश में भी पाँच से गुणा होगा और यह जो भी है वह सब सात की घात है। तो इस प्रकार हम लिखेंगे। फिर तीन में से हम जब पाँच को घटाएंगे तो माइनस दो बटे पंद्रह आ जाएगा और यही उत्तर हो जाएगा जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है आठ हज़ार का घनमूल ज्ञात करें। तो दोस्तों इसका आपको घनमूल ज्ञात करना है तो आप आठ हज़ार को देख सकते हैं। अगर आप बीस को तीन बार गुणा करते हैं तो आठ हज़ार आ जाएगा। इसी को इसी प्रकार आप घनमूल में लिखा लिखकर अगले स्टेप में करेंगे, फिर इसके बाद इसका उत्तर बीस लिख देंगे और आपको एक नंबर प्राप्त हो जाएंगे। अगला प्रश्न है सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर शून्य को हल कीजिए। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे ये फॉर्मूला बन रहा है A square minus B square बराबर शून्य। तो यह हो जाएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी, ठीक है। इसके बाद हम x की वैल्यू निकाल लेंगे। पहले हम इसको इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर एक्स बराबर फोर एक्स माइनस फाइव बराबर शून्य हो जाएगा, जहाँ से एक फोर एक्स बराबर फाइव आ जाएगा, इधर माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, जिसके बाद x बराबर फाइव बाई फोर आ जाएगा। एक बार हमने इसको शून्य के नीचे भेजा, अब हम इसको भेजते हैं तो फोर एक्स प्लस फाइव बराबर शून्य हो जाएगा, जहाँ से फोर एक्स बराबर माइनस फाइव हो जाएगा। इसके बाद x बराबर माइनस फाइव बाई फोर हो जाएगा, यानी x की वैल्यू आ गई दोस्तों plus minus five by four. अगला प्रश्न देखते हैं, बारह बारह तेरह बारह दस का बहुलक ज्ञात करना है। तो दोस्तों आप चाहें तो इस प्रकार सारणी बना सकते हैं जिसमें जो संख्याएं दी हुई हैं वह लिखेंगे। तो दस बारह तेरह और वो जो संख्या जितनी बार है उसको उतनी बार लिखना है। तो एक बार है, यह तीन बार है और यह भी एक बार है। और इसके बाद आप लिखेंगे बहुलक वह होता है जो सबसे ज़्यादा बार आया हो, यानी वह संख्या जो बार बार आ रही हो। बहुलक यानी बहु का मतलब ही होता है बहुत बार आई हो, तो जो हमारा बारह है वही बहुलक हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, दस सेंटीमीटर लंबे और तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़े, दस सेंटीमीटर लंबे और तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़े आयत को लंबाई के परितः, यानी यह लंबाई है, इसके परितः घुमाने पर, इसके परितः घुमाया जा रहा है दोस्तों, मोड़ा नहीं जा रहा है। अगर मोड़ा जाता तो यह जो एंड है इस एंड पर लाकर चिपका दिया जाता और यह हमारा सरकमफ्रेंस हो जाता। लेकिन यहाँ घुमाने की बात हो रही है तो हम इसको यहीं पे रोक के बाकी जो हमारा यह चौड़ाई है इसके साथ ही यहाँ पे हम घुमा देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ घुमा देंगे तो इस प्रकार से हमारा बेलन बन जाएगा। तो इसमें हमें बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, जिसमें आपको हाइट दिख रही होगी दस है। इसके अलावा आप यहाँ से देख सकते हैं रेडियस तीन दशमलव पाँच है और पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात। तो बाईस बटे सात गुणे तीन दशमलव पाँच गुणे तीन दशमलव पाँच गुणे दस हो जाएगा। जिसके बाद यहाँ से हम दशमलव हटाएंगे तो दस, यहाँ से भी दशमलव हटाएंगे तो दस, तो एक दस से एक दस कट जाएगा। इसके अलावा सात पाँच छः पैंतीस हो जाएगा और पाँच दूनी दस हो जाएगा और दो से बाईस ग्यारह बार में कट जाएगा, यानी ग्यारह गुणे पैंतीस हमारा बच गया, जिसको गुणा करेंगे तो तीन सौ पचासी सेंटीमीटर क्यूब हमारा उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, cot forty five minus sine square forty five minus cos square forty five plus sine ninety degree दिया हुआ है। तो दोस्तों कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन और यहाँ पे हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो sine square forty five plus cos square forty five हो जाएगा, यानी जिसकी वैल्यू होती है फॉर्मूले में वन, या फिर डायरेक्ट आप पुट भी कर सकते हैं। उसके बाद साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है प्लस का वन, तो अब क्या हो जाएगा one minus one plus one, तो प्लस वन माइनस वन कट जाएंगे और हमारा यह प्लस वन का उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न। दोस्तों इसमें समुच्चय ए दिया हुआ है, समुच्चय बी दिया हुआ है और आपको ए यूनियन बी पूछ रहा है। तो यूनियन में सारी संख्याएं एक एक बार आती हैं, तो एक तीन पाँच सात आठ नौ आ जाएगा, यही आपका उत्तर होगा, एक तीन पाँच सात आठ नौ। और आपका दूसरा पूछ रहा है ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन में को हिंदी में उभयनिष्ठ कहते हैं या फिर कॉमन कह लीजिए। तो जो कॉमन है, जो दोनों में है, जैसे पाँच और सात जो हैं वह ए में भी हैं और बी में भी हैं, तो ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा पाँच कॉमा सात। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसमें भी आपको बहुलक पूछ रहा है और साथ ही साथ आपको यह बारंबारता वंटन दिया हुआ है, यानी आपको टेबल भी दे रखा है। तो आप टेबल में बस देखेंगे बारंबारता यानी फ्रीक्वेंसी, जो जितनी बार आया है, सो जो सबसे ज़्यादा बार आया है वही बहुलक हो जाएगा। तो सबसे आप पहले आप बहुलक की डेफिनेशन लिखेंगे क्योंकि दो नंबर का है। उसके बाद आप बताएंगे कि जो सत्रह है वह सबसे ज़्यादा बार सात बार आया है, तो यही आपका बहुलक हो जाएगा, बहुलक बराबर सत सत्रह। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं जो है आपको सु आपको ओ वृत्त का केंद्र दिया हुआ है, बी ए सी दिया हुआ है यानी यह चालीस दिया हुआ है, ओ बी सी तथा ओ बी सी तथा ओ सी बी इसकी वैल्यू ज्ञात करनी है। तो दोस्तों आपको एक प्रमेय पता होगा कि द, जब बी सी आर्क या फिर बी सी चाप द्वारा जो अंश पे या सेंटर पे जो एंगल बनता है वह डबल होता है सरकमफ्रेंस पे बने एंगल का, यानी यह चालीस है तो यह ओ पे जो बनेगा वह अस्सी हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा दूसरा प्रमेय पता होगा कि यह दोनों रेडियस हैं तो इनके सामने वाले एंगल जो होंगे वह आपस में बराबर होंगे, यानी यह एक्स होगा तो यह भी एक्स होना चाहिए। तो x plus x two x हो गया, टू एक्स प्लस एट्टी हो गया, यानी किसी ट्रायंगल का जो सम होता है वह वन एट्टी होता है। तो हमारा इक्वेशन आ गया एट्टी प्लस टू एक्स बराबर वन एट्टी। तो यहाँ से हो जाएगा टू एक्स बराबर सौ और एक्स बराबर जो हो जाएगा वह हो जाएगा पचास, यानी आपका जो ओ बी सी आएगा यह आएगा वह भी पचास आएगा और ओ सी बी आएगा वह भी पचास आ जाएगा। अगला प्रश्न है, एक बाग की लंबाई एक सौ अस्सी मीटर और चौड़ाई एक सौ बीस मीटर है। बाग के बीचों बीच एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई तीन मीटर के दो रास्ते दो रास्ते हैं। रास्ते में मिट्टी डलवाने का खर्च बारह बारह रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से ज्ञात कीजिए। यानी आपका एक आयत है इस प्रकार का, या फिर आप एक बाग समझ लीजिए जिसकी यह लंबाई है एक सौ अस्सी और इसकी चौड़ाई है एक सौ बीस, जिसमें बीचों बीच आपको रास्ता बनाना है इस प्रकार से और इस रास्ते पर मिट्टी डलवानी है। तो आप देख रहे होंगे कि यह जो रास्ता बन रहा है इसका हम क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकाल लेंगे, परंतु इस एक बार इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, एक बार इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, तो यह जो मिड वाला है यह दो बार हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, मिड वाले को एक बार घटा भी लेंगे और आपको इसका जो लेंथ है वह कैसे पता चलेगा, तो इसकी जो लेंथ हो जाएगी यह यहाँ से पता चल रही है कि एक सौ अस्सी हो रहा है और तीन तो आपको यह रास्ते का लेंथ दिया ही है, तो यहाँ यानी इसका निकालने के लिए आपको एक सौ अस्सी गुणे तीन कर देंगे तो एक सौ अस्सी गुणे तीन हो जाएगा। इसी प्रकार इसका निकालने के लिए इससे एक सौ बीस पता चल रहा है तो प्लस एक सौ बीस गुणे भी तीन हो जाएगा और इसके अलावा यह जो दो बार आ रहा है इसको हम माइनस कर देंगे तो माइनस तीन गुणे तीन हो जाएगा, जहाँ से आपको प्राप्त होगा पाँच सौ चालीस प्लस तीन सौ साठ माइनस नौ, यानी आप इसको हल करेंगे तो नौ सौ माइनस नौ यानी आठ सौ इक्यानवे आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यह रास्ता जो आ गया इसका क्षेत्रफल आ गया आठ सौ इक्यानवे। उसके बाद इसका जो दर है, कितने रुपए खर्चा है मिट्टी का, तो बारह रुपये प्रति वर्ग है, तो बारह से गुणा कर देंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा दस हज़ार छः सौ बानवे रुपये। ठीक है दोस्तों, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं जो है छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। यानी छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का पूर्ण कौन सी होगी, पूर्ण वर्ग ज्ञात करना है। तो छः अंकों की सबसे पहले हम बड़ी संख्या लिख लेते हैं, यानी नौ को हम छः बार लिख लेंगे। उसके बाद हम इसको वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल में क्या होगा, जो रिमाइंडर बच जाएगा उसी को घटा देंगे तो हमें छः अंकों छः अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या पता चल जाएगी। तो इसमें हम दो दो का पेयर बनाते हैं और सबसे पहले जो पहला पेयर है उसको भाग देते हैं और जिस संख्या से गुणा करते हैं उसी संख्या से ही गुणा करते हैं। तो नौ से किया तो नौ से ही करेंगे तो नौ इक्यासी हो जाएगा। फिर हम इसको घटा देंगे तो इक्यासी में से निन्यानवे में से इक्यासी घटेगा तो आठ और एक आएगा। इसके बाद हम जो अगला पेयर है उसे उतारेंगे और इधर क्या करेंगे, नौ से हमने किया है, नौ का वर्ग किया है तो नौ इसमें जोड़ देंगे तो नौ प्लस नौ अट्ठारह हो जाएगा। इसके बाद हम अट्ठारह के बाद जो भी संख्या लिखेंगे उसको उसी संख्या से गुणा करना होता है। तो जैसे हम नौ से करते हैं तो यहाँ भी नौ हो जाएगा। इसके अलावा नौ से गुणा करेंगे तो इसमें भी हमें नौ से ही गुणा करना होगा। तो वन एट्टी नाइन को जब हम नौ से गुणा करेंगे तो सत्रह सौ एक आ जाएगा। इसके बाद हम इसको घटा देंगे तो घटाने पे आएगा दोस्तों वन नाइन एट और अगला पेयर उतारेंगे नाइन्टी नाइन। इसके अलावा यहाँ पे यहाँ जो प्राप्त करना है उसमें हम नौ जोड़ेंगे तो वन एट्टी नाइन में नौ जुड़ेगा तो वन नाइन्टी एट हो जाएगा। इसके बाद अब हमें इसको भाग करना है तो यहाँ जो संख्या लिखेंगे उसी के साथ गुणा करना होगा। तो हम नौ लिखते हैं तो नौ से ही गुणा करना होगा, ठीक है। तो गुणा करने पे आएगा सत्रह सत्रह हज़ार नौ सौ एक और अब हम इसको घटा देंगे तो उन्नीस सौ अंठानवे आ जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पे नौ जोड़ देंगे तो यहाँ भी उन्नीस सौ अंठानवे उन्नीस सौ अंठानवे आ जाएगा। इसके बाद हम जिस संख्या से यहाँ पे करेंगे, कोई भी संख्या लिखते हैं तो इससे बड़ा हो जाएगा, यानी अब हम इसी इसको यहीं पे छोड़ देंगे, यानी यह जो है आया वह हमारा रिमाइंडर आया। तो जो बड़ी संख्या है उसमें से हम अपने रिमाइंडर को घटा देंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा। तो वन नाइन नाइन एट को घटा देंगे तो हमारा उत्तर आएगा नाइन नाइन एट शून्य शून्य वन और यही आपका उत्तर हो जाएगा। यानी छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो वर्ग है, पूर्ण वर्ग है, वह ज्ञात हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक आयतकार बाग की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है।
यानी चौड़ाई मान लीजिए आप अगर x रखते हैं तो उसकी लंबाई हो जाएगी तीन गुना यानी थ्री एक्स। तो आपको एरिया ज्ञात करना होता है तो एरिया क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो क्षेत्रफल होता है L इंटू बी, और आपका L जो है वह थ्री एक्स है और B जो है वह x है, यानी आपका क्षेत्रफल बराबर आ गया थ्री एक्स स्क्वायर। और इसके अलावा आपका क्षेत्रफल दिया हुआ है टू फोर्टी थ्री, तो यहाँ पे हम टू फोर्टी थ्री लिख लेंगे जो तीन से कट जाएगा और एक्स स्क्वायर बराबर एट्टी वन आएगा, जिसके बाद हम एक्स की वैल्यू ज्ञात कर लेंगे, यहाँ अंडर रूट लगा देंगे तो एक्स बराबर आएगा हमारा नौ, यानी यह जो आपका आ गया वह ब्रेथ आ गया नौ। और आपको लेंथ ज्ञात करनी है तो नौ गुणे तीन कर देंगे तो सत्ताईस आ जाएगा और यही आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठारह, इसमें गुणनखंड करना है। तो दोस्तों पहले देखते हैं क्या यह किसी किसी फॉर्मूले पर आधारित तो नहीं है। तो A square plus B square plus two, और जो हमने ए और बी लिया है उसको लिखते हैं ए बी। तो आप देख रहे होंगे यह कट कर जो प्रश्न में लिखा है वही आ जा रहा है, यानी यह जो हमने प्रश्न में जो लिखा है वह ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है। ठीक है, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका U P D El Ed fourth semester का चतुर्थ प्रश्न पत्र यानी गणित का दो हज़ार उन्नीस में हुए प्रश्न पत्र का Complete Solution हो गया। तो दोस्तों अपने सहपाठियों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पे क्लिक कर दें। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।